अगर बात करें ओपो की तो ओपो ने काफी इनवेटी स्मार्टफोन लाँच किये थे जैसे ओपो नेक्स इन स्मार्टफोन में आपको काफी कुछ नया-nyया डिजाइन देखने को मिलता है अब बात करते हैं ओपो एफ 11 प्रो ये स्मार्टफोन अने वाला है फेबरियोरी के एंडिंग में अगर बात करें स्मार्टफोन के तो इस स्मार्टफोन में भी वीवो वी 15 प्रो की तरह ही यहाँ पे डिजाइन देखने को मिलेगा यहांवे इस смартबोन में भी आपको एक पॉप-अप केमरा देखने को मिलेगा पीछे के साथ आपको ड्यूड केमरा सेट आप देखने को मिलेगा अससमार्टफोन के एक खास बात है इसमार्टफोन में भी आपको 48 mereka右 Ole 6 Pro में देखने को मिलेगा यह होगी एक bezel-less smartphone, यहाँ पे आपको front camera देखने को मिलेगा, एक pop-up camera, अगर वहीं पे बात करें, smartphone की design तो यहाँ पे आपको dual-tural color scheme देखने को मिलेगी, यहाँ पे होंगे एक glossy body में यह smartphone देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको media duck का P70 देखने को मिलेगा, अगर बात करें इस smartphone की processor जहाँ पे आपको media duck का helio P70 देखने को मिलता है, इस smartphone का जो processor है, सबसे पहले हमें देखने को मिलेगा था, realme के U1 में, अगर बात करें इस smartphone के processor तो processor कफी अच्छा है, तो इस smartphone में आपको Type-C का कुशन देखने को मिले है, साथ में headphone jack का और यहाँ पे आपको finger pin sensor back side बे देखने को मिलेगा तो यहाँ पे आपको हरे वो चीज़ देखने को मिलेगी जो एक perfect smartphone में देखने को मिलती है इस smartphone में आपको super walk charging का भी sport देखने को मिलेगा अगर बात करें स्मार्टफोन की बैक ती यहां पे आपको gradient color scheme देखने को मिलेगी इस स्मार्टफोन में अब बात करते हैं स्मार्टफोन की camera की तो यहां पे आपको dual camera setup देखने को मिलेगा पीछे के तर वहीं पे आपको LED flash भी देखने को मिलेगी साथ में आपको finger pin sensor देखने को मिलेगा पीछे की तर अब बात करते हैं स्मार्टफोन की camera की तो यहां पे आपको 48 megapixel का camera देखने को मिलेगा यह होगा Samsung का GM1 अब बात करते हैं स्मार्टफोन की तो यह स्मार्टफोन भी वैसे ही होने वाला है जैसे आपको Redmi Note 7 और 7 Pro में देखने को मिलेगा जहां पे आपको 12 megapixel का shot देखने को मिलेगा वहीं पे आपको better low light image देखने को मिलेगा आप में आपको 1.6 micron pixel देखने को मिलेगा यहां आप यूज कर सकते हैं low light को अपनी images को कौफी ज़यदा अच्छा बनाने के लिए उनमें भी आपको 48 megapixel का sensor देखने को मिलेगा जैसे आपको Redmi Note 7 और 7 Pro में देखने को मिलेगा अगर बात करें स्मार्टफून की front camera के तो यहां पे आपको 32 megapixel का front camera देखने को मिलेगा यह भी camera आपको same वैसा ही होने वाला है Vivo V15 Pro के तरह ही जहां पे आपको एक pop-up camera देखने को मिलेगा इस smartphone में आपको center से ही यह pop-up camera देखने को मिलेगा अब बहुत करते हैं smartphone की price और कब तक की launch होगा इंडिया में कुझे comment करके बताओ आप मेंसे कितने लोग हैं जो इस phone का wait कर रहे हैं मुझे जरूर बताना comment करके तो बस यह आज के लिए बस इतना ही वीडियो अच्छे लेगी तो like कर दो subscribe कर दो channel को मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए good bye